वेल्कम टू क्रिप पॉइंट अवेरनेस चैनल मेरा नाम सैयद है मैं इन्फोर्मेशन स्क्यूरिटी प्राइवेसी कंप्लाइंस और विस्क मेंजमेंट प्रोफेशनल हूं मैंने इस एरिया में 20 साल से जायद इंटरनेशनल ग्लोबल कंपनिस में काम किया है अगर आप मुझे मज़ीद जानना चाते हैं तो प्लीज मेरा लिंक दिन प्रोफाइल चेक कीजिए वहां आप मेरे बारे में सब कुछ जान पाएंगे मैंने यह क्रिप्टो टोकन्स आवेरनेस चैनल बनाया है इसमें मैं बलॉग चेन क्रिप्रो टोकन्स क्रिप्टो करंसी और इन से जनरल इन्फरमेशन स्कूरिटी प्राइवेसी और विस्क मैंग मैसे रिलेटर भी डिसकुशन्स होगी इंक्लूडिंग कॉम्प्लाइंस जो डिरेक्टली इंपेक्ट करती हैं ब्लॉकचेन और उसे रिलेटर टेक्नॉलोजिस को इस चैनल की मदद से मैं अपने आपको भी एजुकेट करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो नौलज है वो दुनिया में भी सप्रेड हो अगर आप इस फील्ड के बारे में कुछ जानना चाते हैं तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कीजिए मैं तीन चैनल में अपनी वीडियो अप्लोड करता हूँ इसके लावा मैं एक तीसरा चैनल है EOS Sweden के नाम से जिसमें मोस्ट्ली वीडियोज वो होंगी जिसका तो अलग EOS एकोसिस्ट्म से है और टेलोस इको सिस्टम से है अभी इन तीनों चैनल में कुछ ओवरलैप है लेकर जूँ जूँ वक्त गुजरेगा यह जो तीन चैनल हैं यह तीन डिफरंट डिरेक्शन में मूव करेंगे पहला मेली हिंदी और उर्दू को फोकस करेगा दूसरा मेली इंग्लिश को फोकस करेगा और पहला और दूसरा जो चैनल है इनका स्कोप ब्रॉड है यह ब्लॉक्चेन से लेटर सारी टेकनोलोजी पे फोकस करेंगे जो तीसरा चैनल है EOS Sweden वो फोकस करेगा दो मेजर प्लेटफरंस पे EOS पे और TELUS पे और इनके बारे में इस चैनल में डिसकेशन होगी इसके लावा इन तीनों चैनल के स्टीम इट में भी अकाउंट है यह जह इनके स्टीम इट में अकाउंट है प्लीज हमें स्टीम इट में भी सबस्क्राइब कीजिए स्टीम इट को यूज़ करने से आपको भी फाइदा हो सकता है एक तो स्टीम इट को जब आप यूज़ करेंगे आपको ब्लॉक्चेर की अंडरस्टेंडिंग होगी क्योंकि स्टीम इट जो है वो ब्लॉक्चेर पर रंग करता है वो एक डी सेंट्रलाइस्ट एप्लिकेशन ह वह एक कमपेटिटर है यूट्यूब का फेस्बुक का ट्विटर का इन सब का कपेट और इसमें यूजर्स के पास आप लोगों के पास काफी पावर होती है स्ट्रीम इट के बारे में भी मैं फ्यूचर में कुछ वीडियो बनाऊंगा ताकि अगर आप स्ट्रीम इट के बारे में नहीं जानते तो आप उसको लर्न कर सकें आज के लिए इतना ही काफी है तो मुझे इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिस